Hello students, welcome to the channel. आज मैं आप लोगों को क्लास फर्स्ट english का lesson 2 A new school bag पढ़ाने वाली हूँ। ये स्टोरी है एक लड़की सिमरन की जो अपने पेरेंट्स के साथ स्कूल बैग खरीदने जाती है क्योंकि उसका स्कूल स्टार्ट होने वाला होता है। सिमरन is happy. सिमरन जो है वो बहुत खुश है। Her parents Mister Rakesh Singh and Mrs Anita Singh are taking her to the market. उसके parents, her parents Mister Rakesh Singh, Mister Rakesh Singh उसके पापा का नाम है, एंड मिसेस अनीता सिंह और मिस अनीता सिंह उसकी मम्मी, वो उसे मार्केट ले जा रहे हैं। Simran always loves going out with her parents. Simran को अपने मम्मी पापा के साथ बाहर जाना बहुत अच्छा लगता था। But today's outing is special for her. Outing मतलब बाहर जाना, पर आज की जो बाहर जाने का प्रोग्राम था वो काफ़ी स्पेशल था उसके लिए। Simran is a 6 year old girl. Simran एक 6 साल की बच्ची है। हर स्कूल रीओपन्स टुमारो, और उसका स्कूल कल से खुलने वाला है, कल से वापस उसका स्कूल स्टार्ट होने वाला है। She is in class 1 now. अब वो क्लास फर्स्ट में आ गई है। लास्ट ईयर वो क्लास यूकेजी में थी, अब वो फर्स्ट की स्टूडेंट है, जैसे आप सभी हैं। In class 1 children have to study English, maths and Hindi. जो बच्चे क्लास फर्स्ट में आ जाते हैं उन्हें english, मैथ्स और हिंदी 3 सब्जेक्ट पढ़ने पड़ते हैं। Simran needs a bag to carry her books and notebooks to school. Simran को अब अपने लिए एक बैग चाहिए जिसमें वो अपनी बुक्स को कैरी कर सके, कैरी कर सके मतलब रख कर ले जा सके, और अपनी नोटबुक्स और बुक्स को रख कर ले जा सके। She is going to new market to buy a new school bag. इसीलिए वो अपनी मम्मी पापा के साथ न्यू मार्केट जा रही है जिससे वो एक नया स्कूल बैग बाय कर सके, खरीद सके। Simran knows that bags come in many shapes and sizes. Simran को ये मालूम होता है, नोज मतलब मालूम होना, कि जो बैग है वो कई तरह के शेप और कई साइज में आता है, मार्केट में मिलता है। She like the, she likes bag with strong long straps and with smiley on them. Simran को ऐसा बैग पसंद है जिसका लंबा सा स्ट्रैप हो। स्ट्रैप मतलब जिस जो हम कंधे में फंसाते हैं, जो कंधे में बद्धी लगती है, उसको स्ट्रैप बोलते हैं। तो सिमरन को ऐसा बैग चाहिए जिसमें लंबे लंबे स्ट्रैप्स हों, जिसके, जिसकी लंबी बद्धी हो और उसमें स्माइली लगा हो। They reached the new market square where a big shop sells bags, belt and suitcases. फिर वो न्यू मार्केट जब पहुंचते हैं, न्यू मार्केट स्क्वायर मतलब चौराहा, जब वो न्यू मार्केट के चौराहे में पहुंचते हैं तो वहां पर एक बड़ी सी दुकान रहती है जो कि बैग, बेल्ट और सूटकेस बेचती है।
Mrs Singh moves towards the counter where purses are on sale. Mrs Singh मतलब सिमरन की जो मम्मी रहती हैं वो उस तरफ जा, उस काउंटर पर जाती हैं जहाँ पर पर्स होते हैं जो लेडीज़ के जैसा बना हुआ है यहाँ पे साइड पे, वैसे पर्स सेल में होते हैं। Mister Singh wants to buy a belt. और जो मिस्टर सिंह होते हैं, जो सिमरन के पापा होते हैं, उन्हें अपने लिए एक बेल्ट खरीदना होता है जो वो अपने पैंट में लगाते पहनते हैं। Simran claps her hand with joy at seeing so many school bags big and small hanging on the wall. Simran जो है अपने हैंड्स को क्लैप करती है, ताली बजाती है खुश होकर, विथ जॉय, जॉय मतलब खुशी से, क्यों इतने सारे स्कूल बैग्स को देखकर जो कि छोटे रहते हैं, बड़े रहते हैं और दीवार पर लगे हुए होते हैं। Some older girls are choosing a shoulder bag for college. वहाँ पर कुछ कॉलेज की लड़कियाँ रहती हैं जो अपने लिए शोल्डर बैग मतलब जो कंधे में टांगने वाला बैग होता है वो वाला बैग खरीदती रहती हैं। A gentleman is selecting an executive bag to take to his office. वहाँ पर एक ऑफिस जाने वाला जेंटलमैन मतलब जो सूट पैंट पहनते हैं वो वाला इंसान एग्जीक्यूटिव बैग मतलब जो अ, अंकल लोग ऑफिस लेके जाते हैं बैग, वैसा वाला ऑफिस खरीद, वैसा वाला बैग खरीदता रहता है। Simran picks a red bag with a smiley sticker on it. Simran एक रेड कलर का बैग पसंद करती है जिसके ऊपर एक स्माइली का स्टिकर लगा रहता है। Her father feels that the bag is not strong. उसके जो पापा रहते हैं वो बोलते हैं कि ये जो बैग है ये काफ़ी, ये स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये काफ़ी कमज़ोर है। He wants her to choose the grey one which has strong handles. और उसके पापा कहते हैं, चाहते हैं कि वो ग्रे कलर का बैग खरीदे जो कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंडल वाला है, जिसमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग उसकी बद्दियां हैं। But Simran makes a face, but Simran जो रहती है वो मासूम सा चेहरा बनाती है, इमोशनल वाला। Seeing this her mother buys the red bag for her. उसका चेहरा देखकर उसकी माँ उसके लिए वो बैग खरीद देती हैं। Simran proudly carries her new bag home. और फिर सिमरन बहुत ही प्राउड के साथ अपना नया रेड कलर का स्माइली वाला बैग घर लेकर जाती है। At home she covers all her new books and notebooks. घर जाने के बाद वो अपनी सारी बुक्स और नोटबुक्स में नया कवर चढ़ाती है। Then she writes her name and class on them. और उस, फिर उसके बाद नेम शीट जो लगाती है उसमें वो अपना नाम लिखती है और अपनी क्लासेस लिखती है। The new bag has two compartments. Compartment मतलब, मतलब दो हिस्से, तो नए बैग के दो हिस्से होते हैं। There is a large pocket in front and a smaller pocket. उस बैग में जैसे दो कंपार्टमेंट्स होते हैं तो उसमें से एक बड़ा पॉकेट होता है और एक छोटा पॉकेट होता है। She places her books and notebooks in the large compartment. वो जो बड़ा वाला हिस्सा होता है उसमें अपनी बुक्स और नोटबुक्स रखती है। And the pencil box in the side pocket. और जो साइड में छोटा वाला कंपार्टमेंट होता है, छोटा वाला पॉकेट होता है, उसमें पेंसिल बॉक्स रखती है। Simran is now ready for her first day in class 1 tomorrow. Simran का बैग, बुक्स सब चीज़ें तैयार हैं और अब वो कल अपने स्कूल के फर्स्ट डे में जाने के लिए बिल्कुल तैयार। तो ये है एक लड़की सिमरन की स्टोरी कि वो स्कूल कल से जाने वाली है। अब ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म होता है और अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.